हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है एक और नए शानदार वीडियो में। बात करने वाले हैं Indian railway RPF constable and SI का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। रेलवे के द्वारा जो है छियालीस से ज्यादा पदों पे कांस्टेबल के पोस्ट एंड एसआई के पोस्ट पे भर्ती निकाली गई है। कांस्टेबल के पोस्ट पे फॉर्म भरने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक पास बोला गया है और सब इंस्पेक्टर यानी एसआई का फॉर्म फिल करने के लिए आपको जो ग्रेजुएशन पास होनी चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन पास और चाह रहे हैं दोनों पद के लिए फॉर्म भरना, तो आप दोनों पद के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो चलिए समझते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप। फॉर्म भरने के लिए फ्रेंड्स आपको आना होगा इस वेबसाइट पे, इसका मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, या DS helping forever dot com की वेबसाइट से भी आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा तो आपको इंपोर्टेंट डेट दिया गया है चौदह मई 2024 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और कांस्टेबल का भी आपका जो है चौदह मई ही रहने वाला है फॉर्म भरने का लास्ट डेट। फॉर्म भरने से पहले आप नोटिफिकेशन को भी जरूर रीड कर लीजिएगा। अब चलिए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो फॉर्म भरने के लिए देखेंगे फ्रेंड्स कॉर्नर पे अप्लाई का बटन मिल रहा है, आपको यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। देखिए क्रिएट एन अकाउंट पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक जो है नोट आएगा, आपको बताया जा रहा है कि इसमें जो है एएलपी का या पहले से टेक्नीशियन का कोई ऑलरेडी फॉर्म भर चुका है तो उनको दोबारा अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है, या सब इंस्पेक्टर का फॉर्म भर चुके हैं और चाह रहे हैं कि कांस्टेबल का भी फॉर्म भर दें तो आपको दोबारा अकाउंट नहीं बनाना है, या कांस्टेबल का फॉर्म भर दिए हैं और चाह रहे हैं सब इंस्पेक्टर का फॉर्म भरना तो आपको दोबारा अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है। आपको सीधे क्या करना है, लॉग इन करते हुए फॉर्म को भर लेना है। प्रीवियस वाला ही यूजर नेम पासवर्ड आपका हमेशा रहने वाला है, या फ्यूचर में ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी तो उसका उसका भी यूजर आईडी पासवर्ड यही रहेगा जब भी आप यहाँ पे फॉर्म भर रहे हैं। तो ध्यान रहे जब भी आप यहाँ रजिस्ट्रेशन करें अपना यूजर आईडी पासवर्ड को सही से रखें, जिससे कि आप आने वाले फ्यूचर में जो भी वैकेंसी आएगी उसका फॉर्म को अप्लाई कर सके। तो जो कैंडिडेट्स प्रीवियस फॉर्म भरे हैं उनको दोबारा यहाँ रजिस्ट्रेशन बनाने की आवश्यकता नहीं है, मतलब क्रिएट अकाउंट करने की आवश्यकता नहीं है। सीधे वो क्या करेंगे, लॉगिन पे क्लिक करेंगे, previous mobile number password captcha code भर के लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप फ्रेश कैंडिडेट से पहली बार रेलवे का फॉर्म भर रहे हैं तो क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करके आप जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे, पहले अकाउंट बनाएंगे। फ्रेंड्स वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले बताना चाहूंगा आपके लिए जो है एग्जाम दौर लेकर आ चुका है फ्रेंड्स एसआई एंड कांस्टेबल के लिए NCERT पे बेस्ड महत्वपूर्ण प्रश्न। इसके अलावा इसमें जो है PYQ भी शामिल है, यानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी आपको शामिल मिलेंगे और सारे के सारे जो है एक्सपर्ट टीचर के द्वारा जो है सिलेक्टेड क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। इस PDF NOTES में आपको जो है ना बयालीस सौ से ज्यादा क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और मात्र जो है उनचास रुपए में ये पड़ने वाला है। अगर मार्केट वैल्यू देखा जाए तो फ्रेंड्स डेढ़ सौ रुपए का PDF हो सकता था, लेकिन अभी ऑफर चल रहा है उनचास रुपए मात्र आपको मिलने वाला है। तो एक हजार फर्स्ट सब्सक्राइबर्स को जो है ये ऑफर रहने वाला है। इसके बाद से जो है रेट आपका बढ़ जाएगा। अब थोड़ा सा समझते हैं फ्रेंड्स कि इस PDF NOTES में आपको क्या मिलने वाला है, उनचास रुपए में आपको क्या वैल्यू मिलने वाला है। तो इसमें देखिए सबसे पहले जो है एक हजार से ज्यादा PYQ प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं, जो वन लाइनर फॉर्मेट में ही है। इसमें क्या है कि आप जो है एक हजार क्वेश्चन को रिवीजन करेंगे, जिससे आपको ये पता लगेगा कि पिछले साल किस प्रकार के क्वेश्चंस जो है पूछे गए थे। इसके अलावा चैप्टर टू में आपको जो है सात सौ से ज्यादा जो है साइंस का सार संग्रह वन लाइनर के रूप में आपको मिलेगा, NCERT बेस्ड। इसमें जो है क्या है, NCERT साइंस के बुक के सारे थ्योरी तथा डिफिनीशन वन लाइनर के फॉर्मेट में दिया गया है। इस PDF को पढ़ लेने के बाद आपको NCERT बुक के सारे महत्वपूर्ण बिंदुओं का रिवीजन हो जाएगा। तो इसमें 700 प्लस क्वेश्चन है, साइंस NCERT बेस्ड रहने वाला है। तीसरा चैप्टर इसमें रहने वाला है फ्रेंड्स की रेलवे के एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाले साइंस तथा जनरल स्टडीज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेंगे। 2500 से ज्यादा क्वेश्चन आपको जो है इसमें रखे गए हैं। जनरल साइंस के आपको देखेंगे यहाँ पे पेज वाइज दे दिया गया और साइंस के पेज वाइज दे दिया गया है। ये हमने इंडेक्स जो पेज है मैं आपको समझा दिया कि इस PDF के अंदर आपको क्या मिलने वाला है। तो बहुत ही मददगार साबित होने वाला है फ्रेंड्स ये PDF. अगर आप अपनी बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं railway RPF constable and SI के लिए, तो ये PDF को आप बाई करें। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दिखा देता हूं, आप यहाँ देख पाएंगे। ये कुछ जो है सैंपल्स क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे देख लेना है। और देखिए कैसे बाई करना समझाता हूँ। मैंने आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक करेंगे या कमेंट बॉक्स में भी मैंने पिन कर दिया हुआ है, उस पर क्लिक करेंगे, सीधे ये वाला पेज आपको ओपन हो जाएगा। यहाँ पे इसके बारे में सारी जानकारी दिया हुआ है कि आपको क्या इसके अंतर्गत मिलने वाला है और यहाँ पे बाय now का बटन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। जितना जल्दी हो सके फ्रेंड्स बाय कर लीजिए, क्योंकि ये एक हजार के लिए ही उनचास रुपया का ऑफर अभी दिख रहा है, आगे चल के डेढ़ सौ रुपया हो जाएगा। तो ये ऑफर को आप बिल्कुल मिस न करें। जैसे आप बाय now पे क्लिक करेंगे आपका पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपना जो है ईमेल आईडी, फोन नंबर लिख के जो है पे नाउ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे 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 क्लिक करेंगे, आपके सामने इस प्रकार से पेमेंट गेटवे आएगा। क्यूआर कोड या यूपीआई या कार्ड और भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। कोई भी ऑप्शन को चुनाव करके आप पेमेंट को जमा करेंगे। जैसे हम यहाँ पे स्कैन कर लेते हैं इसको। पेमेंट करते हैं फ्रेंड्स, थोड़ी देर आप रुकेंगे तो इस प्रकार से आपका पेमेंट सक्सेस हो जाएगा। और यहाँ देखिए इस प्रकार से सक्सेस हो गया और ऑटोमेटिक ये डाउनलोड प्रोसेस में चला जाएगा। आपको दस सेकंड यहाँ पे वेट करना है। देखिए लिखा हुआ है कृपया दस सेकंड प्रतीक्षा करें जब तक कि आपके लिए PDF फाइल डाउनलोड कर रहा है। तो इस प्रकार से आपको वेट करना है। देखिए डाउनलोड भी हो रहा है, देखिए डाउनलोड हो गया मेरे मोबाइल में। तो आपके भी मोबाइल में इसी तरह से डाउनलोड हो जाएगा। थोड़ा देर आपको वेट करना है और इस PDF को आप एक्सेस कर पाएंगे। पूरा जो है इसमें आपको जानकारी दिया हुआ है, बहुत ही शानदार PDF है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे एक बार जरूर पढ़िए मेरे हिसाब से। अब चलिए समझते हैं फ्रेंड्स की कैसे आपको जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। मैंने आपको जो है ना PDF बाई करने का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उनचास रुपए में बहुत ही सस्ता प्राइस में फ्रेंड्स आपको जो PDF जो है प्रोवाइड किया जा रहा है। तो पहले मैं आपको जो है एक अकाउंट क्रिएट करना बताता हूं, जिससे आपको समझ में आ सके कि अकाउंट कैसे बनाना है। ध्यान रहे अगर आप पहले से फॉर्म भरे हैं तो आपको अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है। तो मैंने यहाँ पे जो है होम पे थे और होम पे यहाँ पे आएंगे, क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है, आप पढ़ लीजिएगा, ओके करेंगे। नेशनलिटी आपको चूज करना है। यहाँ पे अपना जो है फुल नेम लिखा है, जिस प्रकार से मैट्रिक के मार्कशीट पे या सर्टिफिकेट पे जानकारी है अच्छे से लिखना होता है कैपिटल लेटर में। दोबारा फुल नेम को कंफर्म करना है। फिर ये पूछ रहा है कि आपने अपना कभी नाम चेंज किया तो चेंज किया तो यस करेंगे, नहीं किए थे तो यहाँ पे आपको नो कर देना है। फिर अपना डेट ऑफ बर्थ की चॉइस करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ से जो है ईयर को चूज करेंगे, फिर डेट को, फिर मंथ को, ऐसे आपको चूज कर लेना है। दोबारा डेट ऑफ बर्थ कंफर्म करेंगे, जेंडर बताएंगे मेल फीमेल, दोबारा जेंडर को कंफर्म करेंगे। यहाँ फादर्स नेम, फिर यहाँ पे फादर्स नेम को दोबारा लिखना है, मदर्स नेम दोबारा मदर्स नेम को लिखना है, फिर यहाँ पे आपको जो है आधार कार्ड का नंबर लिखना है और वेरीफाई यूजिंग आधार पे क्लिक करना है। तो आपका जो है आधार वेरीफाई होगा, सर्वर से फैच होकर डाटा वेरीफाई हो जाता है। अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर नहीं है तो आप इस पे क्लिक करेंगे, आपको जो है यहाँ पे इस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको जो एक दूसरा आईडी प्रूफ चूज कर लेना है, जैसे कि PAN card, voter ID card, passport, कोई भी आईडी प्रूफ चूज कर सकते हैं। उसका आईडी प्रूफ का नंबर क्या वो लिखेंगे, इशूइंग अथॉरिटी क्या है और प्लेस ऑफ इशू क्या है वो बताएंगे और डेट ऑफ इशू क्या है। तो ये आपको जो है बताना होगा अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है उस केस में। तो अगर आधार कार्ड है तो आपको आधार कार्ड दे देना, इस पे क्लिक करके आधार कार्ड जरूर दे दीजिएगा। फिर ईमेल एड्रेस लिखेंगे और यहाँ जनरेट ओटीपी क्लिक करेंगे, आपके ईमेल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई कर लेंगे। मोबाइल नंबर लिखेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपको मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, यहाँ पे लिख लेंगे। फिर एक पासवर्ड आपको बनानी है, पासवर्ड जो है बताया गया capital letter, small letter, special character, ये सब आप यूज करते हुए पासवर्ड को बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपका नाम दीपक है तो D I P A K at the rate one two three ऐसे करके पासवर्ड आप बना सकते हैं। और उसके बाद से इस कैप्चा कोड को यहाँ भरना है, preview and create an account पे क्लिक करेंगे। तो हमने फ्रेंड जो है ऑलरेडी अकाउंट बनाया हुआ है, यहाँ पे आप आगे बढ़ेंगे ना तो एक प्रीव्यू आएगा और उसको से वेरीफाई कर लीजिएगा, सबमिट करेगा, आपका अकाउंट बन जाता है। तो ये आगे का स्टेप्स है, आप कर लीजिएगा, दो स्टेप्स है। अब चलिए हम यहाँ पे डायरेक्टली लॉग इन करते हैं क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी जो है अकाउंट बना हुआ है तो एग्जिस्ट बताएगा। तो हम क्या करते हैं, मोबाइल नंबर और जो हमने पासवर्ड बनाया वो और कैप्चा कोड भर के लॉग इन कर लेते हैं। लॉग इन करते हैं फ्रेंड्स, आपका डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब देखेंगे आपको जो है ये दोनों वैकेंसी शो हो जाती है। जिस भी पद के लिए आप एलिजिबल है उसका जो है पद को आप फिल करेंगे। जैसे मान लीजिए आप एलिजिबल है यहाँ पे किसके लिए, सब इंस्पेक्टर के लिए, तो आप सब इंस्पेक्टर के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोनों को अलग अलग आपको फिल करना होगा, अलग अलग पेमेंट जमा करते हुए। अब यहाँ पे देखिए, मान लीजिए आप कांस्टेबल के लिए एलिजिबल है तो कांस्टेबल के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप एलिजिबल है कांस्टेबल के लिए और इंस्पेक्टर दोनों के लिए, तो पहले आप एक को कंप्लीट कर लीजिए, फिर लॉगिन करिए उसी यूजर आईडी पासवर्ड से और फिर दूसरे को भी कंप्लीट करिए, फॉर्म भरिए। तो मैं आपको एक प्रोसेस यहाँ पे बताता हूँ कांस्टेबल का फॉर्म कैसे फिल करेंगे, फिर मैं आपको एसआई का भी वीडियो लेकर आ जाऊंगा कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो चलिए हम आपको जो है कांस्टेबल वाला फॉर्म भर के बताते हैं। तो देखिए कांस्टेबल का यहाँ नीचे में दिया हुआ है, आपको इसको डिक्लेयर करना है कि आप जो है कभी भी डिपार्टेड नहीं किए गए आरआरबी आरआरसी के द्वारा, आपको टिक करना है, फिर नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते हैं। अब यहाँ एक इन्फॉर्मेशन खुल के आता है, बोल रहा है कि आपका जो डाटा है वो प्रीवियस से फैच हो गया है, यानी जो आपने पहले अकाउंट बनाया हुआ है उसी से डाटा को फैच कर लिया है, जो प्रीवियस आपने फॉर्म भरा है उसी से सारी जानकारी यहाँ पे आ चुका है। आपका ऑलरेडी प्रोसीड होगा, ओके करेंगे, इसको काट देंगे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सभी जानकारी को वेरीफाई कर लेना है कि हाँ सारी जानकारी सही है, ये डाटा फैच हुआ है प्रीवियस जो आपने फॉर्म भरा उससे, और यहाँ पे जो भी आपने जानकारी सब चीज ऑटोमेटिक भरा हुआ ही रहेगा। आपका जो है कम्युनिटी, आपका सर्टिफिकेट, इशू डेट, ये सब आपको जो है सब चीज ऑलरेडी भरा रहेगा प्रीवियस से ही। तो आपको बिल्कुल जो है यहाँ पे समझ लेना है सारी चीजों को, और नहीं भरा रहेगा वहां आपको भरना होगा। अगर आप क्रिएट नया अकाउंट करके बनाएंगे ना तो ये सारा जानकारी आपको भरना होगा मैनुअली, जैसे कि हमने कम्युनिटी डिटेल्स, यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट, ये सब जानकारी आपको जो है भर लेना होगा। और नीचे देखेंगे आपको जो है एड्रेस भरना होगा, यहाँ पे अपना प्रॉपर एड्रेस को भरेंगे, जैसे कि प्रेजेंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस, तो अच्छे से भर लीजिएगा और उसके बाद से सेव करेंगे और इसको नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, ये भी डाटा आपका जो है फैच हो गया है, देख रहे हैं यहाँ पे लिख रहा है, आपको इसे क्लोज करना है।
और यहाँ पे आपको देखिए पूछ रहा है एक्स सर्विस मैंने आपने जो प्रीवियस यस नो किया हुआ है वही डाटा ऑटोमेटिक यहाँ पे आ रहा है। इसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं बदलाव कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको देखिए नीचे आना है, यहाँ पे अपना अकाउंट डिटेल्स पूछेगा आपसे। ये भी डाटा जो है पीछे जो आपने फॉर्म भरा हुआ है जैसे एएलपी या टेक्नीशियन का, तो उसी से डाटा यहाँ पे उठाया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख लेंगे, वेरीफाई कर लेंगे, कंफर्म कर लेंगे और उसके बाद से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे भी देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी यहाँ पे पहले जो आपने भरा हुआ है उसी से यहाँ पे डाटा को आ गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे मैट्रिक का जानकारी यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। अगर आप और क्वालिफिकेशन ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्वालिफिकेशन को और भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ देखिए ऐड का ऑप्शन मिलेगा तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसमें कुछ भी एडिट करना चाहते हैं यहाँ एडिट भी कर सकते हैं। चलिए इसे भी हम नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे फोटोग्राफ और सिग्नेचर प्रीवियस जो आपने फॉर्म भरा वहीं से जो है फैच हो गया है, जैसे कि एएलपी टेक्नीशियन का जो आपने फॉर्म भरा हुआ है। अब आपको इसे क्लोज करना है। अब आपको यहाँ पे फोटोग्राफ सिग्नेचर को वेरीफाई कर लेना है। तो ये आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे जो है ये सारा जो है दिया हुआ है इस तरह से, यानी जो प्रीवियस ईयर्स के जो भी कैंडिडेट्स फॉर्म फिल किए हुए हैं उनको जो है ज्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, सीधे लॉग इन करना है और जिस भी पद पे फॉर्म भरना चाहते हैं उसको आप चूज करेंगे, ऑटोमेटिक डाटा जो है प्रीवियस उठाते चला जाएगा और आपको आगे बढ़ते चला जाना है। देखिए फोटो सिग्नेचर भी आपको बदलने की आवश्यकता नहीं है, बदलना चाहते हैं तो बदल सकते हैं, ब्राउज करके आप चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे सारी जानकारी दिया हुआ है, उसके बाद आप इसे भी नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखेंगे डिक्लेरेशन आ जाएगा, आपको इसे भी डिक्लेयर करना है। यहाँ पे प्लेस लिखना है, मतलब कहाँ से आप फॉर्म भर रहे हैं, मतलब अपने जो है गाँव का भी नाम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। फिर आपको प्रीव्यू कर देना है। प्रीव्यू करते हैं, देखिए यहाँ पे आपका पेज प्रीव्यू आ जाएगा और इस प्रकार से आप देखेंगे आपका पेज प्रीव्यू को वेरीफाई कर लेना है और यहाँ आपको डिक्लेयर करना है और सबमिट करना है। अगर आपको एडिट करना है तो एडिट भी कर सकते हैं, नहीं एडिट करना है तो सबमिट करेंगे। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आप बोल रहा है कि करेक्ट है, बाद में सुधार नहीं होगा, तो ये सब चीजें आपको मिला, मिला लेना है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपको इस प्रकार से देखिए पेमेंट आ जाएगा जमा करने के लिए। आप यहाँ पे पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसको डिक्लेयर करेंगे, प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करते ही आपको जो है ये इस वाले पेज पे लेकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो भी एप्लीकेशन फी लग रहा है उसको आप जमा करेंगे और जो है जमा करने के बाद से इसका जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल के अपने पास हार्ड कॉपी सुरक्षित रख लेंगे। वापस से नेट बैंकिंग है, यूपीआई का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, क्यूआर कोड भी आप जनरेट कर सकते हैं। अब अगर आप चाह रहे हैं कि एसआई के लिए भी फॉर्म भरे तो आपको दोबारा अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है, आप लॉग इन करेंगे और उसके बाद से आपका जो बाकी का पद बचा हुआ है उसके लिए आप जो है डिक्लेयर करके अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फॉर्म को अप्लाई कर लेंगे और उसके लिए भी आप अलग से पेमेंट को जमा कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने बात किया कि जो भी कैंडिडेट्स पहले से रजिस्टर्ड हैं वो कैसे जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे rpf Constable का या एसआई का। आपके मन में अगर कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।